सभी साथी जो टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं किया अब तक, वो हमें टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लें, जिससे कि वो घर बैठे आराम से पढ़ पाएँ प्यार से और अच्छे से वो जो भी उनकी उम्मीदें हैं उसे पूरी कर सकें। आगे बढ़ें। ये लाइव नंबर थर्ड है लक्ष्य बैच की, आज कुछ नया होगा। UP Deled 2nd semester ना, लाइव थर्ड सेकेंड सेमेस्टर के लिए maths क्या होगा यहाँ पर ध्यान देना। आ, देखो आज हम प्रैक्टिस क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। आज करेंगे अभ्यास प्रश्न। थोड़ा सा अभ्यास प्रश्न से ये होगा कि आपको जरूरत लगेगी कि हमें पढ़ना क्यों है, है ना। जो कुछ क्वेश्चन हम करवाएंगे आप नहीं कर पाएंगे तो आपको लगेगा कि मुझे पढ़ना चाहिए, और फिर उसके बाद जब पढ़ाएंगे तो मजा आएगा। ऐसे रूल बताते हैं, कुछ भी क्वेश्चन करवाते हैं तो आप लोग को लगता है इसे हवा है, अभी ना मतलब का हो रहा है, कोनो मतलब नहीं ना इसका। तो कुछ चीजें तो आप लोग पढ़ चुके हैं, वो तो करेंगे ही, जैसे बोर्ड मास रूल था। बाकी कुछ हम नया भी करेंगे आज, ठीक है। आगे चलें, चलो बोर्ड मास रूल सभी पढ़े हो, आओ चलो इसको देख लो एक बार जल्दी से। ये बताइए मुझे सबसे छोटा सा सवाल कि चर पदों की संख्या कुल कितनी होती है, जवाब दीजिए। चर पद यानी वेरिएबल्स कुल कितने होते हैं, सभी को पता है? आरती राय, वर्तिका सिंह, श्वेता, दिव्या, गोल्डी सिंह, डिग्गू ब्लागर, मनीषा सिंह, सबके कमेंट आ रहे हैं। बताओ भैया, सेकेंड चैप्टर में जोड़ घटाना गुणा भाग है, इसमें घातांक का नियम भी है सेकेंड चैप्टर में। तो प्रैक्टिस क्वेश्चन आज मान के चलेंगे आप। ये बताइए, जैसे यक्स की घात फाइव इंटू यक्स की घात थ्री का मान क्या होगा?
बताइए, जवाब दीजिए। चलिए, कुछ लोग इतने बेशरम होते हैं कि किसी टीचर का नाम रख लेते हैं और उसके नाम से आके रोते हैं। थोड़ी तो इज्जत करो। चलिए देखिए, यक्स की पावर फाइव है ना, और ये क्या है, थ्री है। यहाँ पर घातांक का एक नियम होता है, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं। ऐसे जैसे अगर हम बात करें ये क्या है, पहला घातांक का नियम मान लो, ए का पावर एम इंटू ए का पावर एन इक्वल, अगर बेस सेम है, घातें अलग अलग हैं, तो ये एम प्लस एन हो जाती हैं, ये हो जाता है। ठीक है, समझ रहे हो? तो घातें जुड़ जाती हैं, तो यक्स की पावर फाइव प्लस हो जाएगा थ्री इक्वल हो जाएगा यक्स का एट, यानी आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, है ना। ये घातांक का पहला नियम है, ये भी आपके चैप्टर में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, चैप्टर में दिया गया है। आज कुछ प्रैक्टिस सवाल हैं, इसका मान क्या होगा बताइए। देखिए यहाँ पे समझिए, बहुत जल्दी इसका जवाब दीजिए। अगर आप DELED के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए बहुत जरूरी है सभी प्रैक्टिस। नॉन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। सेकंड क्वेश्चन है, अगर ए सही है तो टू ए कमेंट करेंगे, डी सही है तो टू डी, सी सही है तो टू सी लिखेंगे। बताइए। आ, विजय कुमार प्रजापति जी जवाब दीजिए। डिम दीपेश एसडीओ, चलिए बहुत अच्छा, वेरी गुड। आइए, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं जैसा कि बताया गया था। तो इसमें क्या करोगे आप भाई, अगर ये सभी सजातीय पद हैं या अभिजातीय पद हैं, जैसे भी हैं उससे नहीं मतलब, चर सेम है तो सेम चर की पावर आपस में जुड़ जाएंगी। तो इनको आप यक्स की पावर थ्री इंटू इनका यक्स का पावर वन, इनका माइनस थ्री। तो एक काम करोगे आप, पता है कहाँ, देखो पाँच का तीन में गुणा होगा, यहाँ इसका गुणांक वन है तो ये पंद्रह हो जाएगा। यक्स की पावर थ्री, इसका प्लस वन और इसका प्लस माइनस का तीन, ये हिसाब होगा। तो क्या हो जाएगा, चार और माइनस तीन, तो पंद्रह एक्स पावर वन यानी पंद्रह एक्स। ए वाला सही है ना, लिख लो फट से, ए वाला सही है। कोई डाउट है तो बता दो मुझे। वैसे भी आप ये प्लस और माइनस घात खत्म कर सकते हो। किसी को कोई डाउट है तो मुझे बताया जाओ। देखिए बोर्ड मास रूल आप इसके पहले पढ़े हो ना भैया, पढ़े हो ना चचा? देखो और आगे बढ़ो, घातांक वाले पे आ जाओ। सात की घात यक्स और इसकी घात तीन का मान होगा इक्कीस यक्स नॉन ऑफ दीजिए, इनमें से कोई नहीं। जवाब दीजिए। थर्ड नंबर में देखिए UP Deled 2nd semester वाले बिल्कुल दिल थाम के बैठेंगे। क्लास का टाइम डेली रात दस बजे है, आज क्लास लेट है, और सुबह सात बजे भी इस टाइम को किया जाएगा। सुबह सात बजे आप रिपीट कर सकते हैं, ठीक है। सुबह सात और रात दस बजे दोनों टाइम जुड़े। एक समय नई क्लास चलेगी, एक समय revision होगी। किसी भी समय नई चल सकती है, किसी भी समय revision हो सकती है, इसलिए सुबह सात रात दस, सुबह सात रात दस दोनों टाइम जुड़े।
बजे आप रिपीट कर सकते हैं, ठीक है। सुबह सात और रात दस बजे दोनों टाइम जुड़े। एक समय नई क्लास
आइए, इसका आंसर होगा बी वाला सही। देखिए ये होता है सूत्र, ए का पावर यम इसका एन इक्वल ए का पावर यम इंटू एन होता है। ये तुम्हें सबको पता है घातांक के नियम में। तो भाई इनका आपस में गुणा हो जाएगा, तीन एक्स होगा। लिखो,
ए का पावर एम इसका एन इक्वल ए का पावर एम इंटू एन होता है।
मुश्किल सिंह भाई, मुश्किल सिंह, इन लोग की थोड़ी मुश्किल आसान करिए। क्वेश्चन नंबर चौथा में चलिए आगे बढ़िए। ये बतावा हो साथी हमरे कि y का पावर शून्य का मान का होए हो, बतावा। Y होए कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। जल्दी करो। देखो अगर ये, आ, फोर नंबर है, अगर ए सही है तो फोर ए, बी सही है तो फोर बी, सी है तो फोर सी, ऐसे लिखिए। रजनी प्रजापति, मोहिनी, विजय,
ए सही है तो फोर ए।
मेहनत नहीं होती ना कंटेंट में, इसीलिए बच्चों का मजा नहीं आता है। हवा में चल रहा है ना सब कुछ आजकल, हवाओं में तूने रंग घोला ना, कैसे है वो। देखो यहाँ पे किसी भी चर पद की घात शून्य होने पर उसका मान वन होता है, चाहे वो चर पद कुछ भी हो, कोई भी चर पद हो, उसका मान जो है शून्य घात पर वन आता है। ठीक है, सबका मान क्या होता है, वन होता है।
किसी भी चर पद की घात शून्य होने पर उसका मान वन होता है, चाहे वो चर पद कुछ भी हो।
पांचवा सवाल में आओ, पांचवा में देखिए ये क्या हो रहा है, पता है तुम ककना ही हो, ये सिर्फ प्रैक्टिस हो रहा है, अभी पढ़ा नहीं रहा हूं। अगर मैं रेगुलर क्लास पढ़ाऊंगा तो बहुत बढ़िया समझ में आएगा। ये सिर्फ अभ्यास प्रश्न है, प्रैक्टिस है। चलिए तीन एक्स की घाते इक्कीस डिवाइड बाई यक्स की घाते बीस, एक मान का होए भैया चचा बतावा हो। ये प्रैक्टिस में भी हम एक टॉपिक खत्म कर देंगे। तीन एक्स और तीन एक्स इकतालीस, तीन एक्स माइनस वन, तीन एक लैला भैया नान आप दीज, इनमें से कोई नहीं।
पाँच में अगर सी सही है तो तुम लिखोगे बच्चा पाँच सी, डी सही है तो डी। ऐसे उन आंसर का तरीका है ये। सवाल नंबर पाँच सी या डी या ए या बी। क्या ए भैया पढ़ाई ध्यान दे हो राजा, नहीं तो बुझाए उझाई ना के को जानता नहीं। ये जो बाबू के चक्कर में परेशान हो ना, ऑनलाइन में कुछ लोग बाबू और बेबी के चक्कर में बाबा से मुलाकात कर लेते हैं, तो इस चक्कर में परेशान ना रहो। कई बार बताया हूँ, ये इंटरनेट वाला प्यार बड़ा खतरनाक होता है। देख रहे हो सीमा सीमा पार करके आ जा रही है भारत में। ये ये प्यार वार का लफड़ा बड़ा गंदा होता है, समझ रहे हो कि नहीं? आचार्य प्रशांत को देखा करिए इसके लिए, वो कहते हैं प्यार वार कुछ नहीं होता, ये सब नीचे वाला मामला होता है। तो प्रशांत जी को आप लोग देखा करिए।
सीमा सीमा पार करके आ जा रही है।
नहीं भोजपुरी हमें नहीं आवत, थोड़ा बहुत जानी थी बस। चलो देखा, देखिए भाग करने पर घातें घट जाती हैं। ए का पावर यम और ए का पावर एन एक इक्वल होता है ए का पावर यम माइनस एन, ठीक है। ये होता है घातांक का नियम, इसी नियम पर ये लगेगा। तो तीन का घात ये हो जाएगा यक्स का इक्कीस माइनस ये यक्स का बीस है तो इसमें घट जाएगी घात, तो तीन यक्स आएगा। कितना है भैया? पांच में ए सही है। क्या सही है बाबू भैया? ए सही है राजा, लिख ला फट से। चलो
इक्कीस माइनस का बीस है, इसमें घट जाएगी घात।
सबाई समझ में आएगा तो लिख ले जल्दी से। नहीं हम लोग अवधि लोग हैं ना, तो अवधि थोड़ा थोड़ा बोले अवध। अब मम्मी उम्मी के ना सुना कर तू लोग, नहीं गड़बड़ हो जाए। देख ले कुछ होएगा नहीं है। अगला पढ़े। देखिए आप लोग ना चुपचाप पढ़ा करिए, गार्जियन को मत सुनाया करिए इसमें, क्योंकि पढ़ाई की बात ना आप ही लोग तक रहना चाहिए, नहीं तो फिर वही होगा ना। अच्छा आजकल के गार्जियन भी बड़े चालाक रहने लगे हैं, पता है काहे को सुनते हैं कि कल को तुम कहो कि हमें नहीं पढ़ाए हो तो वो जाने तो सिलेबस सिलेबस का है। अभी कल एक मैं न्यूज़ देख रहा था, उसमें जो आजकल ये एसडीएम और होमगार्ड कमांडेंट का मामला चल रहा है, सभी समझ रहे होगे। उसमें कमांडेंट जी कह रहे थे आलोक जी को, क्यों का पढ़ाएगा, वो तो खुद नहीं पढ़ा है, उसे सिलेबस पूछो यूपीएससी का नहीं पता होगा, समझ रहे हो। तब ये बताओ जो लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं ssc की या टीचर भर्ती की, उनके गार्जियन को क्या पता का सिलेबस है। तो इसलिए गार्जियन सिलेबस विलेबस देखना शुरू कर दिए कि कल को कुछ बन जाओ तो ये ना कहो हमें नहीं पढ़ाए हो, इनसे सिलेबस पूछ लो, इनको नहीं पता है, है ना। चलिए देखिए आगे, छठवां देखिए, बहुत छोटी छोटी चीजें हैं, अभी स्टार्टिंग है इसलिए मैं बहुत छोटा छोटा प्रैक्टिस करवा दे रहा हूं, ठीक है। आगे चलें। देखिए घात क्या होती है, भाग करने पर घट जाती है, तो ये हो जाएगा सेवन एक्स पावर नाइन, और ये देखिए वेरिएबल इक्वल है ना, यक्स और यक्स, तो पावर क्या होती है, सबट्रैक्ट हो जाती, घट जाती है, तो इसमें से ये घट जाएगा, फाइनल में सेवन एक्स का स्क्वायर आ जाएगा। एक देसी भाषा में सात एक्स घात दो कहा जाता है, ठीक है। तो सात नंबर पे चलिए आगे बढ़िए। अब थोड़ा सा कुछ अलग लिखा भैया, सब वही लिखा हो, लिखा लिखा लिखा। अ, आठ नंबर मान लिया का मनाइन का तो है, लिखा तो है ना, इतना ऊपर ना लिखा कि दिखावे ना करे। टू प्लस, क्वेश्चन ध्यान से देखिए, जब आप फट से देना, मजाक की बात हमेशा नहीं। डिवाइड बाई, अ, टू, तो सारा ब्रैकेट बंद कर दिया, ये लिया। इसका मान क्या होगा, इसका मान क्या होगा, जो बहुत ही तेज हैं वो बताएं, तेज तर्रार वाले पहले बताओ जल्दी से। सवाल नंबर आठ है, दीपेश बताइए, जल्दी करिए। कुछ लोग हमारी तुलना कैरी मिनाटी से कर रहे हैं। एक चीज जानते हो कि नहीं तुम, बता देता हूं आज मैं इसको आंसर बताओ, बताता हूं। कुछ लोग जो पढ़ाता है ना उनको भी यूट्यूबर बोलते हैं। तो गधों की पार्टी तुम ये जान लो, जो भी कोई अगर आपको किसी प्रकार की शिक्षा दे रहा है वो यूट्यूबर नहीं, एजुकेटर होते हैं। यूट्यूबर वो होते हैं जो दिखाते हैं कि देखो आज मेरी गैया ने इतना गोबर की है, और देखो मेरी मम्मी जा है रोटी बनाने जा रही हैं, देखो मेरे भैया बिस्तर पे सुसु कर दिया है, वो सब ये सब दिखाते हैं। या फिर गाली गलौज करते हैं, जैसे अभी मिनाटी उनाटी का नाम ले रहे हैं, वो यूट्यूबर होते हैं, समझ रहे हो। वो कुछ सिखाते नहीं है तुम्हें।
समझ रहे हो? बाइक पे जा रहे हैं, गाड़ी पे जा रहे हैं, दिखा रहे हैं, देखो बगल में वो भैंस भाग रही है, देखो उधर है, देखो चिड़िया है, देखो उधर खेत में धान लग रहा है, वो यूट्यूबर होते हैं। समझ रहे हो? चलो तो ये आठवां नंबर है, आठवां में ए सही होगा ना तो आठ ए, बी सही होगा तो आठ बी, सी सही होगा तो आठ सी। तो ठीक है, इसका करेक्ट आंसर होगा आठ ए, सत्रह होगा। सभी कर लोगे ना? देखिए आज प्रैक्टिस क्वेश्चन है, लेकिन मैं हल भी करवा दे रहा हूं साथ साथ में। तो साथियों बोर्ड मास के रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले छोटा कोष्ठक हल करते हैं, इसके अंदर की चीजें हल करेंगे।
ठीक है, इसका करेक्ट आंसर होगा आठ ए सत्रह।
भाग करोगे इसमें चार हो जाएगा, चार में छह जोड़ोगे दस हो जाएगा, एक ही बार में हम दो निपटा दिए। इनको जोड़ोगे ये हो जाएगा पंद्रह, फाइनल में सत्रह आंसर आएगा। अरे मेरे बोतल में कोई नहीं पीता है, तुम लोग काहे परेशान हो यार? मैं बोतल इसीलिए जूठा करता हूँ कि मेरा बोतल कोई ले ना जाए। तुम्हें पता है ये बोतल सब उठा ले जाते हैं ना इधर उधर, मैं खोजता रहता हूँ भाई मेरा बोतल कौन ले गया। पहले मैं परेशान रहता था, उसके बाद मुझे मेरे एक फ्रेंड फ्रेंडी ने जुगाड़ बताया कि इसको तुम जुठार के पिया करो, फिर कोई नहीं ले जाएगा, फिर साफ कौन करेगा बार बार। ये अच्छा आइडिया है, समझ रहे हो? किसी चीज़ से अगर आप परेशान हो, लोग भाग के लेके जाते हैं ना, उसको अपने हिसाब से गंदा किए रहो। सभी समझ गया, चला हो आगे बढ़ा। एक और बतावा, एक ठीक और बतावा, एक हल ना करब लेकिन। तीन प्लस लिखो यहाँ पर टू डिवाइड बाई थ्री, फिर plus three plus five divide by two, ये बंद और ये बंद एंड ये बंद। इसका मान बताइए क्या आएगा, बताइए। इसका आंसर है पहला नौ, बताइए जवाब दीजिए, ये जीरो है, सुनना। देखिए बोर्ड मास के रूल के ये सारे क्वेश्चन मैं बता चुका हूं। अगर आपको आता है तो आप इन्हें पाँच दस सेकंड में कर सकते हैं। अगर आप पाँच दस सेकंड में नहीं कर पा रहे हैं मतलब फिर आप एग्जाम में भी नहीं कर पाएंगे।
सारे क्वेश्चन मैं बता दूँ आखिर आपको आता है।
देखो मैं फ्रेंड बोला तो इन लोगों को कम समझ में आया, फ्रेंडी बोल दिया ज़्यादा समझ में आ गया। ये सब चाहबे वही करत हन। हम्म, एक जने लिखा था तब तो अच्छा बात है, कौन लाइन न जाई तो ये लिए तो जुठारा जात है ना। चलो ठीक है, फिलहाल
देखो मैं फ्रेंड बोला तो इन लोगों को कम समझ में आया, फ्रेंडली बोल दिया ज़्यादा समझ में आया।
चलिए आगे बढ़ें। देखिए आ, इसका आंसर हो जाएगा फिफ्टी फाइव अपान सिक्स, मुझे जहां तक लग रहा है यही होगा, है ना? कर लोगे ना सभी? फिफ्टी फाइव अपान सिक्स आएगा का भैया? ठीक है, अगले बढ़ते हैं। ये बी वाला होगा, नाइन में बी सही है, कैसे है क्यों है मैं नहीं बताने वाला। आज प्रैक्टिस होगा टोटल कुल से प्रैक्टिस मिला करके। क्वेश्चन नंबर दस, ये बताओ कि संख्या, ओ हो हो सेवेंटी एट, नहीं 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 नहीं, seventy one, sixty one, eighty seven and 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 ninety seven में भाज्य संख्या बताओ। भाज्य संख्या कोई है या नहीं है? अगर है तो ठीक है, नहीं लिख दो कोई नहीं, कोई नहीं। बी वाला ऑप्शन है सतासी और सत्तानवे, सी वाला ऑप्शन है ओनली सतासी, डी वाला है ओनली सत्तानवे। बताओ मेरी क्लास में इतनी पापा की परी कहाँ से आती हैं, एक लोग पूछ रहे हैं। ये आती नहीं, इनको मैं लेके आता हूँ। तुम्हें काहे को जलन हो रही? चलो जल्दी करो भाई फटाफट, हो गया खत्म। मैंने लिखा भाज्य संख्या। देखिए आज प्रैक्टिस सेट है, ये एक प्रकार से टेस्ट हो रहा है, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा हम एक्सप्लेन नहीं करेंगे। अगर आप रेगुलर क्लास में आओगे तो वहाँ पे एक्सप्लेन करेंगे, इसमें प्रैक्टिस हो रहा है। देखिए मैंने जैसा कि पहले भी क्लियर कर दिया है Basic maths वाली बैच में भी कि ऐसी संख्या जिसके कम से कम तीन फैक्टर होंगे, कम से कम तीन फैक्टर होंगे, वो भाज्य संख्या होगी। तो भाई साहब इनके तो तीन होंगे नहीं कभी भी इस जन्म में, इनके भी नहीं होंगे, अगले जन्म में चाहे हो जाए। इन्हों के नहीं है, ये नहीं क्या है भैया, एटी सेवन है क्या?
एटी सेवन भाज्य संख्या है, क्योंकि इनके फैक्टर क्या क्या होंगे पता है तो का? देखा, एक होए, सतासी होए, तीन होए और उनतीस होए, इनके चार चार फैक्टर हैं, तो ये भाज्य संख्या, बाकी सभी अभाज्य। ठीक है,
क्या है? क्योंकि इनके फैक्टर क्या क्या होंगे पता है तो का देखा।
आगे बढ़े, दस नंबर ग्यारह नंबर हो गया। ग्यारह नंबर में जवाब दीजिए। देखा हो बहुत कुछ पढ़ाई का है भाई साहब, बहुत कुछ पढ़ाई का है। ये बतावा, चलो तू ये बतावा फिर सब ही। तीन बटा जीरो का मान का होए, बहुत जल्दी फटाक दे बताओ। पहला ऑप्शन है जीरो होए, दूसरा का ऑप्शन है अनंत होए, तीसरा का है तीन होए और चौथा आटे हमें नहीं पता है। प्रैक्टिस इसलिए करवा दे रहे हैं शुरू में जिससे अभी आगे पढ़ाएं तो आपको थोड़ा थोड़ा इंटरेस्ट आए। सब लोग के नींद आवती है ना, कुछ लोग के नींद आवती है, कुछ लोग के कुछ और आवती है। चलो फिर ठीक बाय। अब देखिए अगर जीरो का हम ऐसे भाग करेंगे तो जीरो बार जाएगा तो यहाँ जीरो आएगा तो यहाँ तीन आएगा, और अगर तुम्हारी इच्छा का हाथ बार नौ बार ले जा तब यहाँ जीरो आए, समझ रहे हो? हाँ, अगर यहाँ आठ बार ले जाओगे तब यहाँ जीरो आए। यानी तुम अपनी बीवी वाइफ के सामने कुछ भी कहोगे तुम्हारी बात हमेशा गलत है सिद्ध होगी। तुम कितना भी कह लो, कुछ भी कह लो, कितना भी समझा लो, तो, तो कितनी बार भी ले जाओ कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ये अनंत जाएगा, इस जन्म में नहीं खत्म होने वाला। समझ में आया ना? तो ये क्या होगा, अनंत होगा। इसी के अपोजिट अगर जीरो बटा तीन होता तो, तो इसमें अगर जीरो में ऐसे तीन से भाग करते तो ये जीरो बार जाता, तीन जीरो जीरो खत्म हो गया, अब नीचे कुछ है नहीं।
अगर जीरो बटा तीन होता तो, तो इसमें अगर जीरो में ऐसे तीन से भाग करते।
ये बताइए अधिक कोण है, इनमें अधिक कोण कौन सा है? पहला 180 वाला है, दूसरा का 181 वाला है, तीसरा का 91 वाला है और चौथा भैया कोई नहीं। बताओ हो अधिक कोण ऑब्ट्यूस एंगल। जवाब दीजिए फटाफट, जल्दी करिए।
देखा कुछ लोग कितना तेज आई है ना, ऐसे पढ़त रात पढ़त रात मोबाइल ऐसे गिर जात पट्ट से, है ना, और पढ़ते नहीं, वास्तव में वह ध्यान लगाए हैं। वो आवाज़ इसलिए तेज करके रखे हैं मोबाइल की कि मम्मी सुन रही है, पापा सुन रहे हैं कि हाँ देखो बिटिया पढ़त बा, बेटा वो पढ़त बा हमें, और उनका नहीं पता कि मुंह खुला है मक्खी आवाज जाती है, बस मोबाइल गिर जाए तो उठा लेते बस, है ना।
करके रखे हैं मोबाइल की।
अधिक कोण सी वाला है, देखो ये स्ट्रेट एंगल है, ये अधिक कोण नहीं है, इसके पहले अधिक कोण खत्म हो जाता है, ये बृहत कोण में एंट्री कर रहा है, तो यही है 91 वाला, क्योंकि 91 से लेकर 179 तक अधिक कोण होता है। आज याद कर लेना, लिख के रख लेना। देखिए 11 बज गया है, मैं बहुत तेज बहुत देर तक नहीं चलाऊंगा, मैं बहुत देर तक नहीं चलाऊंगा, मुझे भी देखना है आगे कुछ। अब तो का काहे बताई का देखेगा है। समीकरण और सर्वसमिका में अंतर जानते हो? जैसे पहला है x square plus seven x बराबर फाइव, और दूसरा का है इन दोनों में कौन समीकरण है? समीकरण बताओ, इसमें कौन समीकरण है और कौन सर्वसमिका है, बताइए, जवाब दीजिए। बहुत अच्छा सवाल है ये, बतावा हो चाचा लोग, का है शर्माता? हम्म, चाचा चाची अंकल आंटी भैया भाभी सभी जागत रहा। चलो बतावा। देखिए इसमें समीकरण की बात करें अगर, तो समीकरण वो होता है जो वेरिएबल्स के किसी एक निश्चित मान के लिए सेटिस्फाइड होता है। लेकिन सर्वसमिका जो होती है ना, ये महाबेवफा होती है भैया, इसमें कोई भी मान तुम रख दो, ये हर एक मान के लिए सेटिस्फाइड होती है, कुछ भी मिले इसे बस, समझ रहे हो, बस इतना अंतर होता है। और ये क्या होता है, ये निहायत वफादार होता है, ये अचर पद सॉरी चर पद के कुछ निश्चित मानों के लिए ही सेटिस्फाइड होता है, यानी कुछ निश्चित मान ही है जिनको रखने पर दोनों तरफ पांच आएगा। लेकिन इसमें तुम कुछ भी रख दो एक्स वाई के मान, ये हमेशा दोनों तरफ बराबर आएंगे।
बस इतना सबसे बड़ी पहचान होती है समीकरण और सर्वसमिका की, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट math वाले हैं वो ध्यान दें। देखिए maths ना आना बहुत बड़ी बीमारी है, ठीक है। maths ना आना ये बहुत बड़ी बीमारी है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये तुम लोग कहते हो खुद ही। और अभी क्या है कि मैंने आप लोगों के लिए एक नया बैच लाया है, जिनको ganit में कुछ भी नहीं आता, ganit का गा नहीं आता ना, उन्हें पूरा सिखाया जाएगा। ये ऑफर चल रहा था स्पेशली। जो भी कैंडिडेट सीखना चाहते हैं, नीचे स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, उन पर संपर्क करें। आज बहुत से स्टूडेंट के पेमेंट फंस गए हैं, पेंडिंग में है या फिर नहीं हो पाए किसी कारण से, बड़ी मुसीबत में थे, तो उनके लिए सत्रह तक मौका दिया गया इसमें, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट अगर आप भेजेंगे, व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट लेके भेजेंगे तो आपको इनरोल किया जाएगा सत्रह तक। ये स्क्रीनशॉट भेज देना, ठीक है। बिल्कुल जीरो से सिखाया जाएगा, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन इसकी रिकॉर्डिंग उपलब्ध रहेगी, रिकॉर्डेड प्लस लाइव दोनों देखने का ऑप्शन होगा। ganit सिखाने की गारंटी होगी कुछ नियम और शर्तों के साथ।
किया जाएगा सत्रह तक।
एनसीईआरटी पैटर्न और जो आपकी कंपटीशन लेवल की सिलेबस है, इन दोनों में से कोई भी आप चूज कर सकते हो।
लाइव दोनों देखने का।
मुश्किल सिंह कोई कह रहे हैं फीस ज़्यादा है, भैया देखो सात सौ रुपये में एक साल के लिए, ठीक है, हम तुम्हें सात हजार रुपये देंगे एक साल के लिए, तुम हमारे यहाँ काम कर दो ऑनलाइन, सिर्फ दो घंटे करना घर बैठे, बताओ करोगे? नहीं करोगे। मैं सात सौ रुपये में तुम्हें साल भर के लिए दे रहा हूँ, तुम्हें ज़्यादा लग रहा है, मैं बोल रहा हूँ मैं सात सौ में एक जीरो और लगा दूँ, मैं सात हजार रुपये दूंगा। आपको घर बैठे हमारा ऑनलाइन वर्क करना है, क्या आप दो घंटे कर सकते हो डेली? एक साल तक नहीं करोगे ना, तो कैसी उम्मीदें करते हो यार। यहाँ जो लोग साथ में वर्क करते हैं, आधा दर्जन से ज़्यादा लोग हैं, उन्हें सात से दस दस बारह बारह हज़ार हर महीने सैलरी देना होता है, और तुम कहो कि हमें सात सौ भी साल भर के लिए ज़्यादा है, तो फिर पोरिया ले लो झोला में और वो ले जाए पीपर एक पेड़ के नीचे बिछाओ और तख्ती ले लो पहले जो आती थी, समझ रहे हो, वही ले जाए रगड़ रगड़ लिखाओ, ये तरीका है। आओ लौट चलें पुराने ज़माने की ओर। बाकी ये लाखों रुपए के पैनल और इलेक्ट्रिसिटी और इलेक्ट्रॉनिक सामान जो जो आएगा फिर महंगा लगता है यार ना, ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है इसमें। हाँ, समझ रहे हो ना कि?
चलो भैया, तो जेका जेका ज्वाइन करेगा सभी संपर्क करे, जेका बोरिया बिस्तर लेके पिपरे के पेड़ के नीचे जाके बैठेगा है, रगड़ रगड़ तख्ती पे लिखेगा है, फिर वो जा सभी देखा वहीं। हम्म, आज के लिए बस इतना ही। सुविधाएं हर कोई चाहता है, एसी वाला रूम चाहिए, डिजिटल पैनल की क्लास चाहिए, लेकिन फ्री में मिले, कहते हैं ना अपने यहाँ बड़ी बुरी स्थिति है। हमारे देश के ये एकमात्र ऐसे लोग हैं कि अगर फ्री में कहीं जहर भी मिल रहा है, लाइन लगा के ले लेंगे। सही बात है कि नहीं? हाँ ले लेते हैं, कभी काम देगा, लड़ाई झगड़ा होगा फलाने से तो ना, समझ रहे हो? तो फ्री में मिलने वाला जहर के लिए लाइन लगाने वालों, जिंदगी में कभी कोई किसी चीज़ को ना फ्री में नहीं लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि कभी कोई कुछ फ्री में देता ही नहीं है, उसके पीछे कुछ ना कुछ वजह होती है। अगर कबूतर को भी फ्री में दाने चुनने को मिलते हैं ना, उसके पीछे भी जाल छुपी होती है। तो फिलहाल मैं ऐसा नहीं करने वाला हूं, मैं दिखा रहा हूं पहले।
जिंदगी में कभी कोई किसी चीज को ना फ्री में नहीं लेना चाहिए। क्यों? कभी कोई कुछ फ्री में देता ही नहीं।
ठीक है, तो फिलहाल क्लास रात के 10 बजे, सुबह 7 बजे, रात के 9 बजे और भी अन्य टाइम पर चलती रहेंगी। हाँ, टेलीग्राम पे हमें ज्वाइन कर लीजिए, बाकी मजाक की चीज़ें थे, दिल पे नहीं लेना। ये टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लेना, यहाँ पर सारा फ्री का मिलेगा जो भी है। तो चला सब भाई, बात खत्म। गुड नाइट। अपना और अपनी वाली का ख्याल रखना, नहीं कोई और रखने लगेगा तो फिर आपको दिक्कत होगी।